सर गाइस आपके पास भी है ऐसा कुछ पेन ड्राइव या एसडी कार्ड जिसका डाटा हो गया पूरी तरीके से डिलीट, तो आप उसको बहुत इजीली रिकवर कर सकते हो। आप बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हो। सो गाइस आपका पेन ड्राइव है, बहुत बढ़िया सा पेन ड्राइव, और आपका उसका पूरा का पूरा डेटा डिलीट हो गया, तो बॉस टेंशन मत लो, आ जाओ, अपने पास सोल्यूशन है। तो आपका mobile, pen drive, SD card सबका डेटा डिलीट हो गया, तो आप उसको बहुत एकदम इजीली देखो, एकदम चुटकी में उसका आप रिकवर कर सकते हो। तो आज के वीडियो में हम पता चलेंगे इसको कैसे रिकवर कर सकते हो। आप वीडियो को आगे देखते हो। सो गाइस मेरा नाम है विष्णु नेमाने और आप देख रहे हैं TechnicalVPN यूट्यूब चैनल। तो चलिए शुरू करते हैं। सर गाइस आप अपने पेन ड्राइव को रिकवर करने चाहते हो तो आपको चाहिए एक बहुत बढ़िया चीज, वो होता है हमारा कंप्यूटर। तो हमारा कंप्यूटर सिस्टम है, तो ऐसा आपका कंप्यूटर सिस्टम है तो उसके लिए हम सॉफ्टवेयर वगैरह कुछ यूज करेंगे, कौन से बढ़िया सॉफ्टवेयर है, काफी पेड वगैरह है, सारी चीजें आपको आगे पता चल जाएगी। तो आप वीडियो को आगे देखते रहिए और कैसे रिकवर करते हैं आप आगे देखते रहिए। सो यार गाइस ये हमारा पेन ड्राइव है और इसको हम करने वाले हैं अपने कंप्यूटर से इंसल्ट, जिससे आपको पता चलेगा कि लाइक हम इस पे पूरा डेटा रिकवरी का पूरा का पूरा प्रोसीजर हम कैसे करने वाले हैं। तो इसको हमने लगाया इधर, चा भाई ये गया अपना अंदर। अभी हम जाएंगे फाइल सिस्टम के अंदर, आपको दिखेगा यहाँ पे, आपको दिख रहा होगा। तो यहाँ पे देखो दिस पीसी के अंदर अगर आप आए तो इसके अंदर आपको ये फ़ोटोज़ वगैरह मिल जाएंगे। ये देखो तुम्हारे भाई की फ़ोटो है, बहुत सेक्सी फ़ोटो है, ठीक है। तो ये अपने फ़ोटो है, इसको अपन प्रॉपर पूरी तरीके से डिलीट करते हैं और आपको पूरा प्रोसीजर दिखाते हैं कि कैसा है। तो चल एंजॉय, आप स्क्रीन के ऊपर देख लीजिए अंदर। और देखो मैंने बोला था आपको दिस कंप्यूटर के अंदर जैसे जाएंगे, विष्णु नेमाने के पूरे फोल्डर पड़े हैं, ये इसमें हमारे प्यारे प्यारे से फोटो है। तो अभी हम क्या करने वाले हैं, अपने सारे फोटोज को अपन डिलीट कर देंगे, ठीक है। अपन ने किया यहाँ पे क्लिक, कंट्रोल ए करके सिलेक्ट ऑल कर दिए और राइट क्लिक करके देखो आपके सामने करता हूँ, select all and then delete. Are you sure permanently delete? Yes I am sure. Guys delete हो गए हैं। आपको यहाँ पे दिखे, आ, आपको कुछ नहीं है, यहाँ पे देखो दिस पीसी में कुछ नहीं दिखा रहा है। मैं पेन ड्राइव निकाल लेता हूँ, ठीक है। आपके लिए फिर से आपको मैं पेन ड्राइव को इंसर्ट कर देता हूँ, तब भी आप यहाँ पे देख सकते हैं इसमें कुछ फोटो दिखा नहीं रहे, इसमें सिर्फ सिस्टम वॉल्यूम का दिखा रहा है। अभी हम क्या करते हैं, अभी हम करते हैं इसकी रिकवरी। तो रिकवरी के लिए बहुत सारे गाइस टूल अवेलेबल है, लेकिन मोस्ट ऑफ अच्छे अच्छे टूल है, लेकिन हम देखेंगे अभी रिकवरी करके टूल आता है जो आता है वंडर शेयर का। देखो आपको यहाँ पे दिख जाएगा गाइस रिकवरी वंडर शेयर का, वंडर शेयर रिकवरी करके टूल है, इससे आप काफ़ी सही तरीके से आप कर सकते हो रिकवरी, ठीक है। तो हम इसको रन करते हैं, और भी बहुत सारे टूल है, मैं जिसके रिलेटेड आपको एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा या एक शॉर्ट डाल दूंगा जिसमें आपको पता चलेगा कि गाइस कौन कौन से टूल वगैरह अवेलेबल है, ठीक है। तो मैंने इसको रन कर दिया गाइस, तो अपना ये टूल रन हो गया। आपको यहाँ पे दिखेगा एक्सटर्नल ड्राइव, आप इसको रिफ्रेश करेंगे तब भी आपको दिखेगा एक्सटर्नल ड्राइव। तो क्या होता है गाइस पता है, जो फोटोज वगैरह वीडियोस हम जो भी डिलीट करते हैं ना, वो कभी डिलीट नहीं होते, वो ऑलवेज स्टोर रहते हैं बाइनरी फॉर्म में। आप जब भी डिलीट करते हो ना, आप उसका एक्सटेंशन डिलीट करते हो, मतलब dot J P G, dot P N G या डॉट एम पी फोर। तो ये जो होता है ये फोटो वीडियो का एक्सटेंशन होता है, तो हम ये डिलीट करते हैं, ना कि हम फोटो को डिलीट करते हैं। तो always store in binary form, हम इसके ऊपर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इसने स्कैन करना स्टार्ट कर दिया और इसने अपने को बहुत सारे फोटोज दे दिए। इसने इतने फोटोज दिए गए, ये फिफ्टी परसेंट स्कैन हो गया है। हमने तो सिर्फ दो तीन फोटोज डिलीट किए, लेकिन इसने अपने को कितने फोटोज दिए, one point twenty six G B का डाटा इसने हमको ला के दिया, जिसके हमारे बहुत पहले के भी पुराने से पुराने फोटो है। तो लाइक इससे आप कितने भी पुराने फोटो डाउनलोड कर सकते हो जो आपके डिलीट हो गए, फिर से आप उसको रिकवर कर सकते हो, दैट्स पॉसिबल। तो अभी हम क्या करेंगे गाइस, अभी हमने जो रिसेंटली फोटो डिलीट किए थे हमको उन, उसको ढूंढना है। तो अभी हम क्या करेंगे, फिल्टर के ऊपर जाएंगे और टाइम के हिसाब से डालेंगे। टाइम के हिसाब से हम डालेंगे इसमें आ, पा, आ, पास्ट वीक डालेंगे। पास्ट वीक के हिसाब से जो भी इसमें डिलीट हुए वो इसमें दिखाएगा, या और कुछ देखा जाए तो इसमें सिर्फ हम फोटो चाहिए हमें, तो इसमें से हम फिल्टर को भी पूरा ट्राई कर सकते हैं हमें क्या क्या चाहिए इसमें से, ठीक है। और डेट का अगर सिलेक्ट किया अपन ने, पास्ट डे करके अपन ने सिलेक्ट किया तो पास्ट डे में जो भी अपन ने डिलीट किए सारे के सारे इसमें दिखा देगा। ओवरऑल आपके जो चीज़ भी डिलीट हुई है ना गाइस, सब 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 कुछ आपको ये दिखा देगा, ठीक है। इट्स अ गुड थिंग. तो मेरे को लगता है इस हिसाब से काफ़ी सही टूल है और आपको भी इसको यूज़ करना चाहिए। अग-, अगर आप हैकिंग वगैरह इसमें कर रहे हो तो बहुत सही चीज़ है, ठीक है। सब चीज़ें आपको इसमें मिल जाएंगी। आई होप मेरे को लगता है गाइस आप इस वीडियो को ज़रूर एंजॉय करेंगे। अभी इसको अपने को रिकवर करना है, ठीक है। तो रिकवर करने के लिए देखो इसमें जेपीजी है, जेपीजी के अंदर लॉस्ट फाइल करके जो अपन ने अभी डिलीट किए थे, देखा अपन ने, आ, ये भी अपन ये पहले के मेरे फोटोज़ है कुछ बहुत पुराने जो मैंने डिलीट कर चुका हूँ, ये अपना रिसेंटली फ़ोटो। तो ये जो लॉस्ट नेम करके दिख रहा है ये मेरे वो फोटोज जो है मैंने बहुत पहले डिलीट कर दिए थे। तो इसको अगर मेरे को रिकवर करना है गाइस, मेरे को क्या करना पड़ेगा, इसके ऊपर ऐसे क्लिक करना पड़ेगा डेडिकेट जो मेरे को चाहिए उस हिसाब से। तो ये आप सिलेक्ट ऑल भी कर सकते हो। यहाँ से अगर आपने क्लिक किया तो सिलेक्ट ऑल सारे के सारे फोटोज़ मेरे डिलीट लॉस्ट फोटोज़ हो जाएंगे जो काफ़ी बड़े मेरे को नहीं चाहिए। लेकिन मैं आपको एक एग्जांपल के लिए दिखा देता हूँ गाइस। देखो ये फोटोज़ है, या अपन ने रिसेंटली देखो ये फोटोज़ है, मेरे बहुत पुराना फोटोज़ है जो मैंने डिलीट कर दिया था। तो ये फोटोज़ है, इसको मेरे को रिकवर करना है। इसके ऊपर मैं जैसे इसे क्लिक करूँगा उसके बाद रिकवर का आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर मैं जैसे ही क्लिक करूंगा ये मेरे को ड्राइवर पूछेगा आपको इसको कहाँ पे रिकवर करना है, जिसमें आपने जो पाथ दिया है, मतलब कि आपका जो पहले के है उसके इसमें आप नहीं कर सकते, लेकिन मैं इसमें दे दूंगा, मैं इसको डी ड्राइव दे दूंगा। डी ड्राइव में मैं न्यू फोल्डर बनाऊंगा और देखो मैं इसके न्यू फोल्डर बना दिया। न्यू फोल्डर का मेरे को नाम पूछ रहा है, नाम बोलता टेस्ट करके, टेस्ट बैकअप करके मैंने इसका नाम डाल दिया, एंटर, टेस्ट बैकअप करके, और हम रिकवर का बटन दबा देते हैं। ये पूरा का पूरा जो फोटो अपन ने डिलीट किए थे वो रिकवर आ गए। अभी गाइस आप फिर से जाएंगे दिस पीसी में, अपन डी ड्राइव सिलेक्ट किया था, डी ड्राइव के अंदर मेरे बहुत सारे फोल्डर्स पड़े हुए हैं। तो हमें क्या किया था, हमने टेस्ट बैकअप करके एक फाइल बनाया था। तो लाइक गाइस टेस्ट बैकअप इसमें दिख रहा है हमें, नहीं दिख रहा, नहीं दिख रहा, ढूंढना तो पड़ेगा भाई, नहीं दिख रहा तो देखो देखते किसके अंदर गया था अपना टेस्ट बैकअप। हाँ, न्यू फोल्डर के अंदर टेस्ट बैकअप बना था, देखो ठीक है, न्यू फोल्डर था डी ड्राइव में, इसके अंदर टेस्ट बैकअप बना दिया हमने। इसके रिकवरी की ये, अ, फोल्डर बन दिया जिसके अंदर जो डिलीटेड फाइल का एक फोल्डर रहता है, और ये जीपीजी अपन ने रिकवर किया था, और ये देखो लॉस्ट फाइल नेम, ये फोटोज था, ठीक है। I hope मेरे को लगता है कि आपको ये रिकवरी का बेसिक मेथड आपको पता चल गया। इससे आप Photos, Videos, ओवरऑल आप सब कुछ इससे रिकवर कर सकते हो जो कुछ भी आपका है। तो आपके जैसे भी कुछ डाउट रहेंगे आप हमें पूछ के ज़रूर सॉल्ट आउट कर सकते हो। I hope मेरे को लगता है गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा ना तो गाइस वीडियो को लाइक कर देना। आपके जो डाउट है हमें कमेंट में पूछ के आप ज़रूर आप सोल्यूशन देने की ट्राई करेंगे पूरी तरीके से। सो गाइस स्कैन भी कंप्लीट होगा, इसने दिखा दिया 3000 से ज़्यादा इसमें Photos कंटेंट पड़ा है, ठीक है। ये रहा था वंडरशेयर का रिकवरी। अगर आपको कोई डाउट है तो आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा लाइक कर देना और thank you so much, channel को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much.
Sir guys आपका भी पेन ड्राइव का प्रॉब्लम पूरा सॉल्व हो गया, आपका भी डेटा रिकवर आ गया है जैसे हमने लाइव प्रैक्टिकल में दिखाया है। I hope आपके सारे डाउट्स थॉट्स सब क्लियर हो गए होंगे। अगर कोई थॉट वगैरह है तो हमें कमेंट करके आप जरूर पूछ सकते हैं। आपको ये वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ ही साथ बेल आइकन को हिट कर देना जिससे हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको ऐसे ही मिलती रहे। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much guys, जय हिंद, वंदे मातरम।